नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। तुर्की की रहने वाली 20 साल की लड़की ने दरियादिली दिखाते हुए उसी शख्स से शादी कर ली जिसने उसके मुंह पर एसिड फेंका था। हादसे के बाद 20 साल की युवती को अब केवल 30 प्रतिशत ही दिखाई देता है। इस युवती की लोग Social Media पर आलोचना कर रहे हैं। उसने कहा, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। युवती का नाम बेरीफिन ओजेक है। जिस शख्स से उसने शादी की है उसका नाम kasim ओजन सेल्टी है। डेली मेल में छपी खबर के अनुसार kasim ने बेरीफिन पर एसिड साल 2019 में फेंका था। दोनों ही लोग रिलेशनशिप में थे। जैसे ही दोनों में अलगाव हुआ, इसके बाद बेरीफिन ने उस पर एसिड फेंका। इस मामले में युवक को तेरह साल छह महीने की जेल की सजा सुनाई गई, लेकिन कानून में बदलाव के कारण वह जेल से जल्दी छूट गया। दरअसल kasim को हाल में कोविड नियमों में बदलाव के कारण जेल से जल्द रिहा कर दिया गया। kasim ने एसिड हमला करने से पहले युवती से कहा था, अगर वह उसकी नहीं हो सकती तो किसी की भी नहीं हो सकती। इस हादसे के बाद जब लड़की को होश आया तो उसने अपनी आप बीती बताई, जिसके बाद उसके बॉयफ्रेंड को सजा मिली। इसके बाद आरोपी की गिरफ्तारी हुई, लेकिन बाद में उसके बॉयफ्रेंड को इस बात का एहसास हुआ, उसने लगातार उससे माफी मांगी, कई मैसेज किए। इसके बाद बेरीफिन ने इस मामले में शिकायत वापस ले ली। बेरीफिन के पिता ने कहा, उन्हें इस बारे में जानकारी नहीं है। हमने सालों तक इस मामले में कानूनी लड़ाई लड़ी, लेकिन अब सब बर्बाद हो गया है। हालांकि इस युगल के इस फैसले की Social Media पर जमकर आलोचना की जा रही है। हालांकि उन्होंने किसी भी आलोचना का जवाब नहीं दिया है। एक यूजर ने लिखा कि माफी करने से अपराध कम नहीं हो जाता। मुझे लगता है कि ये शादी एक या दो महीने में खत्म हो जाएगी। इस युवती को उसी युवक के साथ रहना होगा जिसने उसके साथ बर्बरता दिखाई थी। तो ऐसी ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर। आप देखते रहिए InKhabar।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।